आप देख रहे हैं Media Shravasti News. Shravasti जनपद में सुहागिन स्त्रियों ने करवा चौथ का निर्जला व्रत रखकर आसमान में चांद का दीदार किया और अपने पति के सलामती एवं उन्नति की कामना की। शाम को चांद निकलने से पहले सुहागिन स्त्रियों ने करवा माता के साथ मां पार्वती, भगवान शिव और गणेश जी का पूजन अर्चन किया और चंद्र दर्शन के बाद सुहागिनों ने अपने पति के हाथों से मुंह मीठा कर व्रत तोड़ा। इसके बाद पति व अपने बड़ों का आशीर्वाद भी प्राप्त किया। जब तक गंगा जमुना में पानी रहे तब तक मेरे सजना की जिंदगानी रहे, इसी कामना के साथ सुहागनों ने अपने सुहाग की लंबी उम्र के लिए यह व्रत रखा। इस दिन के लिए सुहागिन स्त्रियों को इस व्रत का वर्ष भर का इंतजार रहता है और इस दिन सुहाग से जुड़ी चीज़ों का काफ़ी महत्व भी रहता है। इसलिए सुहागिन स्त्रियां करवा चौथ पर सोलह श्रृंगार भी करती हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार करवा नामक स्त्री अपने पति के साथ एक गांव में रहती थी। एक दिन उसका पति जब नदी में स्नान करने के लिए गया तो मगरमच्छ ने उसका पैर पकड़ लिया और वह उसे पानी के अंदर ले जाने लगा। तब युवक ने रक्षा के लिए अपनी पत्नी को पुकारा। करवा ने अपने पति की जान बचाने के लिए धागे से मगरमच्छ को बांध दिया। वह धागे का एक सिरा पकड़कर और अपने पति को साथ लेकर यमराज के पास पहुंची। करवा ने बड़े ही साहस से यमराज के सभी सवालों का जवाब दिया। करवा की बातों से प्रसन्न होकर यमराज उसके पति को वापस कर दिया। साथ ही कहा कि जो कोई भी स्त्री इस दिन व्रत उपवास करके करवा को याद करेगी उसके सौभाग्य की मैं रक्षा करूंगा। इस घटना से के बाद से हर साल करवा चौथ मनाने की परंपरा चली आ रही है।